हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। और सर इस वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्थ के लिए चैप्टर 4 डिटर्मिनेंट से एक क्वेश्चन लेकर आया हूं। और ये क्वेश्चन बच्चों cube root of unity से रिलेटेड है। क्वेश्चन कहता क्या है आपसे, प्रूव that ये is equals to zero. Prove करो कि इसके डिटर्मिनेंट की जो वैल्यू होगी वो जीरो होगी, where 1 omega omega square are cube root of unity. बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले दो तीन प्रॉपर्टीज वो आपको पता होना जरूरी है। पहली प्रॉपर्टी क्या कहता है आपसे, देखिए पहली प्रॉपर्टी कहता है 1 प्लस omega plus omega square आपका क्या होगा, जीरो। और इनका प्रोडक्ट, इनका प्रोडक्ट बोले तो 1 इंटू omega और Omega square क्या होगा, 1। ठीक है, इनका सम होता है बच्चों जीरो और इनका प्रोडक्ट कितना होता है 1। अच्छा, 1 into omega into omega square को क्या मैं Omega क्यूब लिख सकता हूं? ठीक है, 1 into omega into omega square को मैं Omega क्यूब लिख सकता हूं। क्लियर है? तो ये स्पेशली इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये प्रॉपर्टी पता होना जरूरी है। Omega क्यूब कितना होता है, 1 होता है। चलिए बच्चों इसको सॉल्व करते हैं। तो सर देखिए ये एक डिटर्मिनेंट है 1 omega omega square omega omega square 1 omega square 1 और Omega. ठीक है बच्चों, ये बीच में क्या है आपका Omega square. चलिए सर डिटर्मिनेंट को सॉल्व करते हैं। आपको जैसे कि पता है जनाब, प्लस माइनस प्लस क्या होता है बच्चों, प्लस माइनस प्लस। तो ये क्या है यहाँ पे, प्लस का 1। अब इस 1 से जो रॉ जा रहा है और जो कॉलम जा रहा है उसे छिपा दो। तो सर ये रॉ गया, वन से, वन से ये रॉ गया और ये कॉलम गया। ठीक है बच्चों, ये कॉलम गया। क्या दिख रहा है आपका ये, तो लिख दीजिए यहाँ पे Omega square 1 और 1 और Omega, then minus का Omega, माइनस Omega लिख दिया सर मैंने। अब इस Omega से जो रॉ जा रहा है और जो कॉलम जा रहा है छिपा दो। सर ये गया और ये लाइन गई। ठीक है बच्चों, ये गया और ये लाइन गई। ठीक है, ये तो क्या दिख रहा है, ये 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 लिख दीजिए। तो यहां क्या आएगा, Omega 1 Omega square और Omega. ठीक है, ये रॉ गया और ये कॉलम गया, तो Omega 1 Omega square और Omega. देन क्या है आपका, प्लस Omega square, तो यहां लिख दीजिए प्लस Omega square. अब इस Omega square से जो रॉ जा रहा है और जो कॉलम जा रहा है उसे छिपा दो। तो क्या दिख रहा है बच्चों, ये दिख रहा है, तो लिख दीजिए यहां पे है सर Omega, Omega square और यहां Omega square और यहां क्या है 1। ठीक है बच्चों, अब इसे सिंप्लीफाई कीजिए। सर आता है टू इंटू टू ऑर्डर को सॉल्व करना? हाँ जी सर आता है। चलिए तो देखिए बच्चों इस क्वेश्चन को, देन इसके बाद मैं यहां कर रहा हूं, जगह नहीं है मेरे पास नीचे, तो ये 1 तो बच्चों ऐसे ही रहेगा, 1 ऐसे ही रहेगा। मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो Omega इंटू Omega square क्या होगा, omega cube, then always minus, then इसको इससे मल्टीप्लाई करो, 1 1 जा 1, देन यहां पे क्या आपका माइनस Omega, क्या है आपका माइनस Omega. अब इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो Omega इंटू Omega क्या हो जाएगा, omega square, then always minus, then इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो Omega square 1 जा Omega square. क्लियर है सर? इसकी इससे multiply, then always minus, then इसकी इससे मल्टीप्लाई। क्लियर है? देन यहां इसके देख, देखिए ये है Omega square इसकी इससे मल्टीप्लाई कीजिए, वन इंटू ओमेगा क्या हो गया आपका, omega, then always minus, फिर इसकी इससे मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ जाएगा ओमेगा की पावर फोर। ओके, चलिए सर, तो ध्यान से देखो सर, ओमेगा क्यूब मैंने बताया था आपको कितना होता है, one plus omega plus omega square zero, और ओमेगा क्यूब आपका वन होता है, ओमेगा क्यूब वन होता है। तो सर ये वन हो गया। और बच्चों एक बात बताऊं, omega square minus omega square क्या हो जाएगा, जीरो। देन इसके बाद क्या करें, इस ओमेगा स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करवाओ, तो ओमेगा स्क्वायर इंटू ओमेगा कितना हो जाएगा, ओमेगा क्यूब, और ये इससे मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा बच्चों, जब बेस सेम हो मल्टीप्लाई तो पावर प्लस होता है, तो टू प्लस फोर कितना हो जाएगा, ओमेगा की पावर सिक्स, क्योंकि ये ओमेगा स्क्वायर जब ओमेगा फोर से मल्टीप्लाई होगा तो पावर प्लस हो जाएगा, फोर प्लस टू कितना हो जाएगा आपका, सिक्स हो जाएगा। Then sir one minus one zero, omega into zero zero, तो ओमेगा क्यूब ये बचा आपका ओमेगा क्यूब। देखो ये सब का सब ये जीरो हो गया ना, और ओमेगा क्यूब कितना होता है वन। क्लियर। ओमेगा की पावर सिक्स को क्या मैं बच्चों ओमेगा क्यूब का होल स्क्वायर लिख सकता हूं? ओमेगा की पावर सिक्स को क्या मैं ओमेगा क्यूब का स्क्वायर लिख सकता हूं? क्योंकि सर पावर की पावर आपस में मल्टीप्लाई होता है, तो ये आ गया आपका ओमेगा सिक्स। अब बच्चों एक बात बताओ, क्या आपको ओमेगा क्यूब की वैल्यू पता है? हाँ जी सर, वन होता है, एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर, और सर वन का स्क्वायर भी तो वन ही होता है, और वन माइनस वन आंसर क्या आएगा आपका, जीरो। और बच्चों हेंस प्रूव्ड, यही मुझे प्रूव करना था। तो सर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बेसिकली आपको ओमेगा क्यूब की जो वैल्यू वन होती है वो पता होना जरूरी है। बच्चों डिटर्मिनेंट को सॉल्व करा, ओमेगा क्यूब मेरा one, omega square minus omega square zero, and then omega square को मैंने अंदर मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया ओमेगा की ओमेगा क्यूब और ये हो गया ओमेगा पावर सिक्स। तो सर ओमेगा क्यूब ये देखो ये सारा का सारा जीरो हो गया, ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन और ओमेगा सिक्स को मैंने क्या लिख दिया, क्यूब का स्क्वायर, और ओमेगा क्यूब की वैल्यू वन, वन का स्क्वायर क्या हो गया आपका one, and one minus one zero. Clear है बच्चों? तो इस वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को खुद से कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इससे भी जहर क्वेश्चन के साथ। So thank you so much.